हेलो गाइस, नमस्कार। आज हम करने जा रहे हैं एप्सन के E B E zero one projector का रिव्यू। तो चलिए निकाल लेते हैं प्रोजेक्टर को। ये रहा प्रोजेक्टर, ये इसके साथ रिमोट मिलता है। काफ़ी कीज़ इसमें मिल जाती हैं आपको रिमोट में सारी। ये हमारा प्रोजेक्टर है एप्सन का three L C D technology projector. इसमें ये देखिए आपको E B E zero one के मेंशन मिल जाएगा ऊपर। ये फिजिकल कीज़ मिल जाती हैं और ये इसका लेंस है। इसमें आपको सिर्फ फोकस का ही डायल मिलता है, कोई की स्टोन वगैरह का नहीं मिलता, वो आपको रिमोट से करना पड़ेगा। बाकी वो स्मार्ट हो जाता है। इसका ये स्टैंड है हाइट एडजस्ट के लिए, अगर आप टेबल माउंट करते हो उसको हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं ऊपर नीचे जितना भी आप चाहें। प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो लाइक शेयर कर दे प्लीज़। बहुत ही स्लीक मॉडल है ये। तो ये अभी इनपुट की बात कर लेते हैं। ये टाइप बी यूएसबी है, इसमें आप टाइप बी यूएसबी पोर्ट लगा सकते हैं और ये वीजीए कंप्यूटर के लिए, सीपीयू वगैरह अटैच करने के लिए। तो इसमें आपको पाँच वाट का स्पीकर भी मिल जाता है और इसमें एचडीएमआई इनपुट भी मिल जाएगा आपको। अगर एचडीएमआई के थ्रू आप कनेक्ट करते हैं, फायर टीवी स्टिक, कोई भी एंड्रॉयड बॉक्स वगैरह आप कनेक्ट कर सकते हैं। ये इसका एयर इनटेक है, यहाँ से ये एयर लेता है। इसमें एयर फिल्टर है, इसको आप निकाल के क्लीन भी कर सकते हैं दो तीन महीने के बाद, जितना भी आपके एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंगली। ये अभी थोड़ा गंदा हो रखा है, मैं यूज़ कर रहा था इसको, तो ये इसको कवर को लगा देते हैं। तो ये यहाँ से इसकी गर्म हवा इसकी बाहर निकल गई। यहाँ पे इसका फ़ैन लगा हुआ है जो गर्म हवा को बाहर निकालता है। ये थ्री एल सी डी टेक्नोलॉजी का प्रोजेक्टर है दोस्तों। यहाँ पे इसका लैंप लगा रहता है, जो कि इसकी लाइफ तो काफ़ी छः हज़ार घंटे या दस हज़ार घंटे भी चल जाता है इको। और और गाइस कुछ लोग बोलेंगे कि इस प्रोजेक्टर में ऑडियो की कोई ऑप्शन नहीं है, ऑडियो इन नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, पर उसकी बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप इसको मूवीज़ के लिए देख रहे हैं तो मूवीज़ के लिए इसकी ऑडियो इनपुट की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि इसमें जो एचडीएमआई का इनपुट है, आप फायर टीवी स्टिक अटैच कर लो, इससे सबसे बेटर ऑप्शन है। फायर टीवी स्टिक अटैच करो, उसमें ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ओ मिलता है, तो अपना कोई भी होम थिएटर साउंड बार जो भी आपके पास है वो आप फायर टीवी स्टिक के साथ ब्लूटूथ के थ्रू आप अटैच कीजिए, तो आपको साउंड इनपुट की तो प्रॉब्लम ही नहीं आएगी, क्योंकि जो आपका होम थिएटर है वो जो भी साउंड बार आपने अटैच किया हुआ है वो आपका उसके थ्रू चल जाएगा, तो आपको क्वालिटी भी बढ़िया मिलेगी, ठीक है। अगर फिर भी आप ए आर सी के थ्रू कनेक्ट करना चाहते हैं, जैसे डॉल्बी एटमॉस साउंड बार आती हैं, तो उसके लिए आपको एक कनेक्टर बाय करना पड़ेगा। वो कनेक्टर के लिए वहाँ पे आपको फायर स्टिक लगा के कनेक्टर में, तो उसमें आपको दो आउटपुट मिल जाएंगे, एक, एक आप इस पे लगा देंगे और एक के लिए आपको साउंड बार के लिए आउटपुट मिल जाएगा, ए आर सी आउटपुट।
तो ये इसमें साउंड की इनपुट ना होना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, कोई इतना मेजर इशू नहीं है, वो उसका सोल्यूशन है, बहुत सारे सोल्यूशन है। तो उसकी वजह से अगर हम इसको करेंगे भी हाँ ये प्रोजेक्टर में इनपुट नहीं है, ऑडियो इनपुट का नहीं है या आउटपुट का नहीं है, तो वो कोई भी इतना बड़ा मीन्स रीज़न नहीं है। आप इसको बाई कर सकते हैं। मैंने किया हुआ है, बहुत अच्छा है, इसका रिजल्ट है। है तो ये देखने में उतना बड़ा नहीं है, लेकिन इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। आपको मैं दिखाऊंगा अभी प्ले करके। तो गाइज़ ये देखिए प्रोजेक्टर मैंने वॉल पे लगा दिया, फिट कर दिया, इंस्टॉल कर दिया मैंने अपने घर में। ये मेरा दस बाई दस का रूम है, छोटा रूम है, तो इसमें हम लगा के देखेंगे। ये देखिए स्क्रीन, अभी मैंने फायर टीवी स्टिक के साथ इसको कनेक्ट किया है। तो चलो ऑन करते हैं प्रोजेक्टर को। फायर स्टिक ऑन हो रहा है। ये पाँच छः सेकंड दस सेकंड ले लेता है प्रोजेक्टर का लैंप हीट अप होने में। ये गाइस हंड्रेड इंच की स्क्रीन है, पाँच बाई सात फीट की स्क्रीन है। ये मैंने खुद ही बनाई थी घर पे फ्लेक्स बोर्ड के साथ। ये मैं इसको, इसके बारे में आपको बता दूंगा, मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो चलिए ऑन हो गया प्रोजेक्टर अभी हमारा। ये देखिए गाइस मैंने फायर टीवी स्टिक से कनेक्ट कर दिया मोबाइल का। मैं यूएसबी भी इंटरनेट यूज़ कर रहा हूँ मोबाइल का ही हॉटस्पॉट के थ्रू। तो चलो आ, कुछ प्ले करते हैं, यूट्यूब पे प्ले करते हैं। अभी प्रॉपर लाइट चल चल रही है कमरे में, नौ वाट का बल्ब चल रहा है। तो वैसे भी ये डे टाइम है, तो यूट्यूब चला लेते हैं। चलो ये गाइस कलर्स आपको देखने में लग रहा है, लेकिन इसके कलर्स इतने अच्छे हैं, मोबाइल का कैमरा कैप्चर नहीं कर पा रहा। तो चलो भी फाइंड करते हैं कोई एचडी वीडियो। बच्चे कार्टून देखते रहते हैं तो सॉरी गाइस, वो कार्टून के ही ऊपर आ रहे हैं सजेशंस। तो ये फुल एचडी वीडियो कोई सर्च करते हैं, फाइंड करते हैं। ये रही फुल एचडी वीडियो। चलो ये प्ले कर लेते हैं एनिमल्स वाला। ये लाइट ऑन है अभी, नाइन वाट के दरवाज़ा भी खुला हुआ है। ये देखिए गाइस, ये देखिए कलर्स देखिए आप, इतने अच्छे इस, इसके इतने कलर्स है, इतना कंट्रास्ट है इसका। आपका एलईडी टीवी का भी इतना मज़ा नहीं आएगा जितना मज़ा आपको ये प्रोजेक्टर देगा। ये बाकी आप चाइनीज़ प्रोजेक्टर भी मार्केट में बहुत आ रहे हैं, लेकिन वो इसके आगे कुछ नहीं है। ये देखिए इसकी इमेज क्वालिटी देखिए आप। मैं साउंड अभी बंद रखूंगा वीडियो की, कॉपीराइट क्लेम आ जाता। ये देखिए गाइस ब्राइटनेस देखिए, अभी मैंने लाइट ऑफ कर दिया तो लाइट ऑफ में तो गाइस ये एलईडी टीवी को भी पीछे छोड़ जाता है। इतना अच्छा इसका कंट्रास्ट है, इतने अच्छे कलर्स हैं, नेचुरल पिक्चर आती है, कोई पिक्सल वगैरह भी नहीं विजिबल होता है इसमें। कुछ लोग बोलते हैं सेवन ट्वेंटी पी projector है, ये है वो, लेकिन बिल्कुल भी अगर आपका दस ग्यारह फुट का रूम है तो आपको पता ही नहीं चलेगा, पिक्सल वगैरह तो दिखेंगे नहीं। चलो वीडियो चेंज करते हैं। ये देखिए गाइस, क्लैरिटी देखिए भाई, ये देखिए, मैं जूम करता हूँ, ये देखिए। ये जो आपको लाइंस दिख रही है ना, ये लाइंस प्रोजेक्टर के पिक्सल नहीं है, ये जो बोर्ड लगा हुआ है ना, जो कपड़ा लगा हुआ है प्लास्टिक का, उसके, उसकी लाइंस है। ये वाली लाइंस जो दिख रही हैं आपको, ये प्रोजेक्टर के पिक्सल नहीं दिख रही, उसकी लाइंस दिख रही हैं, कपड़े की लाइंस। तो ये देखिए गाइस, ये अभी डे टाइम में मैं वीडियो बना रहा हूँ, दरवाज़ा भी खुला हुआ है मेरा, तो वैसे लाइट मैंने ऑफ कर दी है। क्लैरिटी देखिए गाइस, कंपनी के प्रोजेक्टर में गाइज आपको कोई भी ब्लर वाली ऑप्शन जैसे ब्लर का इशू नहीं आता। जो चाइनीज़ प्रोडक्ट मार्केट में प्रोजेक्टर्स आते हैं, तो ये देखिए गाइज, जो चाइनीज़ प्रोजेक्टर उनका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज यही है कि उसमें जो कॉर्नर्स वगैरह वो ब्लर आते हैं, पिक्चर इतनी अच्छी नहीं आती। बाकी ब्रांडेड प्रोजेक्टर की बात करें तो आप इनको कहीं पे भी अलाइन कर दो, प्रोजेक्टर को सेंटर में कर दो, थोड़ा ऊपर नीचे इंस्टॉल कर दो, इसमें आपको ब्लर की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलती। यही फ़र्क होता है ब्रांडेड और चाइनीज़ में। ये देखिए अभी मैं नॉर्मल मोड पे कर रहा हूँ, पहले इको मोड पे चल रहा था प्रोजेक्टर। इको मोड में भी इतनी इतनी ब्राइटनेस है इसकी कि आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप लाइट ऑन करके भी देख सकते हैं। ये देखिए अभी मैंने नॉर्मल मोड किया, थोड़ी ब्राइटनेस और बढ़ गई है। पर नॉर्मल मोड में क्या रहता है कि उसकी लैंप की लाइफ जो है कम हो जाती है। अगर आप इको मोड में इसको देखेंगे तो इसकी लाइफ बहुत ज़्यादा, दस हज़ार घंटे तो चल ही जाएगा, कंपनी इतना क्लेम करती है, लेकिन चल जाता है। ये देखिए दरवाज़ा भी खुला हुआ है, ये डे टाइम का देखिए आप शूट, लाइट भी।
तो ये था guys E B E zero one Epson के projector three L C D projector का पर्सनल review, pure review है, ऑनेस्ट रिव्यू बाय। ये कोई पेड प्रमोशन या कोई ऐसे पेड वीडियो नहीं है, ये मैंने पर्सनली अपने यूज़ के लिए लिया था और मैं इसकी वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आप लोग को बहुत सी कन्फ्यूजन रहती है, क्योंकि आजकल मार्केट में बहुत सारे ब्रांड आ चुके हैं। तो ये मेरा पर्सनल रिव्यू है कि अगर आप होम सिनेमा के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, कोई अच्छा प्रोजेक्टर देख रहे हैं ब्रांडेड में, तो आप डेफिनेटली ये प्रोजेक्टर बाय कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा प्रोजेक्टर है, आपको रिग्रेट नहीं होगा। ठीक, आपका रूम अगर 10-12 फीट का है तो आप इसको बेझिझक लीजिए, क्योंकि 5-6 फीट से आप देखेंगे तो आपको इतनी क्लैरिटी अच्छी दिखेगी, सिनेमा जैसा मज़ा ही आपको आएगा। तो आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो मुझे इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और।